क्यों कैसे हैं आप सभी मस्त होंगे जबर्दस्त होंगे लाज जवाब होंगे कुछ खास हम खास होंगे मैं प्रबीड यूटूब के स्प्लेट फार्म रोजगार विद प्रबीड पर आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं आए आज हम जानेंगे डी आई जो के किसी भी प्रतियोगी परिच्छा में आज हम इसको बहुत ही आसान तरीके से और ना कोई ट्रिक ना कोई सूत्र अंली वन लॉजिक लगा करके हम इसे सीखेंगे बहुत ही खासम खास वीडियो है यह आपको यद्य हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को सेर यदि आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हुए हैं तो एक वार वीडियो पर कमेंट कीजिए आईए चलिए देखते हैं आज का जो पार्ट है डी आई डी डी आई का फुल फॉर्म होता है डाटा इंटर्पर्टेशन या फिर आप देखी रहे हैं आंकड़े बिसलेसर ठी है पहला ग्राफ टेवल ग्राफ होता है दूसरा ग्राफ पाई ग्राफ होता है जिसको पाई चार्ट के नाम से जानते हैं तीसरा बार ग्राफ होता है और चौता वाला जो होता है लाइन ग्राफ होता है इतना आप समझे लीजिए जिसमेंसे हम आपको इस graph पे हम समझाते हैं कि ये तो table graph हम इसको table graph से आपको समझाते हैं या फिर आपको समझाएंगे हम line graph के आदार पे जैसे देखिएगा और इस part को starting करने से पहले सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि इस part में कितने और पार्टों का निसकर्स यानी मिस्रड है उस मिस्रड को आप समझ गए तो बहुत ही अच्छा और बहतरीन कॉंसेट होगा जो कि कुस्टन को आप देखते ही ततकाल आंसर देंगे लेकिन आप मरते दम तक नहीं भूलोगे इस वीडियो को जब आप एक बार देख लोगे कितना भी धाकड प्रस्न क्यों ना हो आप उसे एक नजर में चुटकियों में इस कदर से उड़ा दो गए जैसे देखिएगा इसको समझने के लिए सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा कोई सर्थ है इसकी पहली सर्थ आपकी अनपात इस अनपात को आपको समझना पड़ेगा और सेकंड जो नियम लगता इस पार्ट में आपका आउसत आउसत का मतलब होता है आउसत का मतलब यह होता है जैसे आप तीन व्यक्ति हो एक व्यक्ति के पास 10 रुपय है दूसरे के पास 15 रुपय है यानि टोटल रुपय कितने हैं 10 15 20 आप समझ रहे हैं कितना हो जाएगा 10 15 25 25 लेकर ये 45 रुपय थे कितने लोगों के तो आपको पता एक के पास 10 थे एक के पास 15 थे एक के पास 20 थे कुल मिलाकर लोग वह आपके तीन यानि तीन लोगों पर 45 रुपय ते तो रुपय हमने खट्टे कर लिया और यह जो लोग है वह आपके पद है इसको समझ लीजिए और सब्सक्राइब कुल बटे इतना है संख्या इतना समझ गें होंगे इतना नियम इसका लगता है आपका अनपात आपकात अपका हुई गया तिस्तों इसमें आपका अधर प्रत्यसत प्रत्याइब प्रतिसत को मतलब होता है प्रतिसत यानी सौपर एक यह फिर एक भाग कर देंगे इतना आप समझ गए होंगे आगे देखिएगा चौता पोइंट है जो आपका है प्रत्सत हो गया ये है आपकी डिगरी की और पांचवा पॉइंट है चौता पॉइंट आपका डिग्री है इसका बहुत बड़ा खेला है थोड़ा आगे इसको समझाएंगे जगह कम होने के करद इसको नहीं सम्झा पा रहे हैं आगे समझेंगे डिग्रियों पर्षेंट का बहुत ही का यह हैं यह जिस संख्या के पीछे लगा हुआ जिस संख्या के पीछे लगा हुआ इसका मतलब है जिस संख्या के पीछे हम उसी संख्या से भाग करेंगे समझ लीजिए जिस संख्या के पीछे हैं उसी संख्या से क्या कर देंगे भाग कर देंगे तो आपका आंसर 100% आने का चांस हो जाएगा जैसे आगे देखिएगा हम कुशन की और बढ़ते हैं यहां से जैसे देखिएगा कि एक टेवल ग्राप में एक बल्लेवाज द्वारा भिभिन पारियों में बनाए गए रनों को दर्साया गया है दिये गए प्रशनों का उत्तर दीजिए यह उसने टेवल दी हुई है जिसमें नीचे की और जो दिखा रहा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यह क्या है सभी आपकी पारियां है पारियां को हम क्या बोलेंगे संख्या क्या बोलेंगे शंख्या इनिंग और इ समय है आपके रन यह पारी है यह रन है समझ रहे हैं आप इसका मतलब यह है कि यहां नंबर जो दिखाया गया है उपर इसका मतलब ऐसे चलता है कैसे चले गई इस कदर से तो आप पैंचार लोगे कि किस पारी में कित्रे रन है ऐसे चलेगा तो आपकी क्या चलेगी पारी और ऐसे चलेगा तो आपका क्या चलेगा रन समय रहे हैं यह पहली पारी इसमें रन कितने हैं 108 दूसरी 65 रन है तिसरी पारी 103 रन है । चौती फारी में 113 रन है पांच भी में बजन जो दिया गया उसका ग्राफ है यह तो आपको पता है इसको टन के हिसाब से बाटा गया है जीरो टन का है यह दस टन का है लेकिन उसने कहा है कि अजार टन में दस का मतलब है तो इसके सामने इसको डोट डोट करके दिखा दिया है उसने कहा है कि यहां तक जो एरिया चलेगा वह आपका बीस अजार का है जोने के बीच में आएंगे इस एरिय आप हम नापेङए जैसे पंद्रा के दे तो आपको पता कि पंद्रा हो दो पीच में और हो खोगे तो बीच में रखोगे जैसे समझाया भी गया है जैसे लिखा हुआ 45 तो artists रखा हुआ है मतला यह है यह आपका जो आएगा इस Ci trying सब्सक्राइब परिच्छा में बना हुआ दिखाई देगा इतना गिराफ आपकी परिच्छा में छपा हुआ आएगा यह प्रशन भी पूरे छपे हुए सब्सक्राइब परिच्छा में छपा हुआ आएगा सिर्फ आपको प्रशन को हल करके उसका उत्तर देना है लेकिन एक चीज आप समझ लीजिए हर एक वस्त अपने आप में 100% होती है जैसे वह कहेगा कि टोटल इनकम इनकी 50,000 तो 50,000 जो है वह 100 के बराबर है जब 100 के बराब कितना हम सबसे पहले एक का यूनिट निकाल लेंगे उसके बाद चाहिए वह किसी का भी पूछे उसका है उसमें multiply भाग जोड गठाए बुड़ा जैसा कहेगा वैसा हम करेंगे इस बात को आप समझ गया होंगे कुस्षन इसमें दो इतरीके के आएंगे एक तो 100% से आएग तो 10% में कितने से बुड़ा कर दिया जाए कि वह 100% पहुंच जाए तो आपकी कुल वैलू निकलके आ जाएगी आप समझ गहोंगे या तो 100% से पूछेगा या फिर बीच की पर्षेंट से पूछेगा जैसे आगे दिया है आप समझ लीजिए उसने कहा है कि कितनी पारियो पारियों पहले पारियों पारियों यहां से जोड़ लेते हैं एक सोच और आप जानते हो ऐसे नहीं आता तो एक एक करके जोड़ लो से चार दस सात्तरा दो 19 1जनों 28 2838 36 363 चांता पुंतालिस 39 32 42 32 पां सहतालिस गतना हुआ कि तैंग वह व्यसाप में कितना साथ क्षपन ना पचपन पचपन यहां लेका लेए हैं पचपन की 5 हांसल कितनी पांच शेकंड से आते हैं दूसरे बालियो जीरो जीरो तो जीरो जीरो ही होता जीरो में जीरो जीरो के साथ को संक्या जोड़ेगी तो वो संक्या आएगी जीरो जीरो हासे लोगी 55 55 10 17 007 कतना होता है वैसा 24 24 25 25 26 26 32 32 की दो आसर कितनी तीन हो जाएगी इतना आप समझी का होगी तीन हो गया अब आते हैं नंबर बन पर एक दो तीन चार पार्च और तीन आठ यह आपका टोटल है क्या है यह टोटल कुल आपका निकल के आया है टोटल जोटी से दिखाते रहे टोटल आया आपका 825 लेकिन उसने कहा ह है कि इनका आउसत ग्याद कीजिए आउसत आप जानते को कुल बट्टे संख्या कितनी हैं दस यह मैं इसमें क्या करता हूं कि 825 मैं दस से भाग दे दुमा तो आपके एवरेज निकल के आजाएगा जो के 82.5 हो जाएगा जो के एवरेज है एवी एवी से दिखाते रहे एवरेज जो 82.5 है अब उसने कहा है कि इनका आउसत जो है न इनका जो आउसत है उससे कितनी संख्या यानि नहीं कितने रन अधिक वाले यानि कितनी पारियां ऐसी है जिन्हें रन अधिक है इस बैस अधिक है इस अधिक है इसमया कितने पैसट इसमें आपके सब्सक्राइब थो तेरा औरी कम है एक सो तेरा यह अधिक है तो पारी से किसमें होगी है एक सब्सक्राइब तो 5 पारियां आपकी ऐसी हैं, जो आपके उसत से अधिक हैं, कुछन आपको समझ में आगया होगा, उसने क्या कहा है, कि सब का उसत निकाल लो, उसके बाद में उसत से ये चेक करो, कितनी पारियों के रन इस वा सब निकल आ है निकल रहे हैं तो हमने वही तो किया एक में बनाये गए और पारि पांच में बनाए गए ना कर आए जहां पर का नियम आ जायगा का का नियम उसका वह उसी का वह जिसके साथ का इस कदर से लिए जिसके साथ कि उसी का भाग आप समझेगा होंगे जिसके साथ आएगा उसी का क्या करेंगे भाग देंगे आप देख लीजिए वह आरी एक में कितने रंड बने हैं इसने का बनाएगे रंड कितने हमारे पर यह पास पारी एक 108 है इतना आप समझने कितने बनाई गए रण का कि अब पारी पांच करना कितना एक एक कितने से उसे तो आपका पर्शंट में चैंज हो जाएगा इसका में जब कार्ट कीट करके जो आएगा आणसर वह आपका 138 आज आएगा आप देख लीजिए कितने से कट जाएगा चार से कट जाएगा नहीं कटेगा इसको काटते हैं कि दो से काट रहा है तो दो पंजे दस दो चौके आठ दो से इसको काट रहा है दो ती अच्छ है वहले जाएगे उपर हो गया हमारे पास कितना इसे बटे कितना इस इसका भाग दे दिजिए तरह डिश नहीं पांच पांच पीछ लग जीरो तेरती उन्तालीस है ठीक है ना तेरती उन्तालीस बच कितना का 1110 तेराट्थे एक सो चार लागपक हमारा अंसर यह मिल रहा है पॉइंट लगा के जो भी आंसर आएगा आपका यह हो जाएगा आप समझ गए होंगे हमें सिर्फ इतना समझना कुस्तन में जिसके साथ का आएगा उसी का करेंगे भाग देंगे समय रही हो जिसमें पूछा जाए उसमें उसने ूच् gives arrive बात परत्त का मतलब यह होता है सभी को बराबर बराबर बाटना अम मुझे बताईए यह जो रोसत निकलके अभी जो आया था 62.5 यह 10 पारीयों का था इसका मतलब था था और यह 10 जो लोग हैं तो उसने भी दो ही पूछा है कि प्रत्य पारी आवस्त रन कितने हैं तो 82.5 हो जाएगे आपके 82.5 समझ गहीं आप आप आषाथ का मतलब होता है सबी को बराबर-बराबर बाटना जो दस्वे नंबर को मिलेगा होई दूसरे को मिलेगा वही सत्वे को मिलेगा वही समझ गए आप और सत्कमतला था सभी को बराबर बराबर बाँटना आगे अगए पहली 5 पारियों को जोडने के बाद ऊसे और रहा जाता है और अगली established को कँ आर टू कहा जाता है तो आरवन व राटू का अंतर को जाता है पहले पांच पारियों को जोडने पे उसे पांच पाइल भुजी यह रहां यह रही है या यहां से यहां तक-वश हुआ रहा की चूडने पर यह जोडने है इक हależन्त Lieutenant इनकाल देंगे बाद में पांस तक तक जोड़ो आठ तीन कितना होता है ग्यारा आठ तीन ग्यारा तीन चौदे चौदे पांच उननीस आठ शत्ताइस कितनी यह रख देते हैं 27 की 7 हांसिल 2 आगया जाएए शाथ और दो नो नो एक दस एक ग्यारा ग्यारा चेह सत्रा सत्रा की साथ हांसिल कितनी एक नंबर आया तीसरे एक तो एक दो और तीन कितना हो जागा है टीन सो सबत्तर जो कितना है और वना है समझ गया आप अब हमको आरटू नेकारना है यहीं पर आरटू कितना है यहां तक कि यहां से देख लो बएक टने चारदस शास पहले सिर्थ ले लीजिए आप चाहें तो नहीं ले तो कोई देखत ने आपको डाइट करना है तो पहल 28 की आठ हांसल कितनी दो इसमाइब कर तो तो यहां पर दो पांच तो कितनी साथ साथ चौधय की चार हांसल कितनी एक आगे देख लिएजिए एक दो तीन और एक हासल का कितना हो जाएगा वाई चार यह हो गया 448 आप इने का अंतर निकाल लो अंतर का मतलब समझ लीजिए अंतर का मतलब यह होता है कि हम जहां जादा मैंसे कम को गठाएंगे चाहे वो मानस का हो चाहे वो प्लस का हो हम जादा मैंसे कम को गठाएंगे तो यहां जो भी जादा है उससे आप गठा दीजिए वह करने की जुरूत नहीं आप मैच कर लीजिए पहला को सब्सक्राइब का फिनिस होता है यदा आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो के एक वार सेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको मिलवाट करके ज्यादा से ज्यादा लोगों में सेयर कीजिए और लेकिन बैल आइकन पर आपके लिए करना ना भूलिएगा जिससे कि इससे भी अच्छे अच्छे और हम वीडियो बनाएं वो आप तक पहुंच सके हैं अपने मित्रों तक पहुंचाने की ज्यादा से ज्यादा कोसिस कीजिए क्योंकि आने वाले प्रतियों की यह कह रहा है कि जालेन कंपनी द्वारा लोहे का उत्पादन अजार टन में दर्साया गया है दिए गए प्रश्णों को ग्राप की सायता से हल करें यानि प्रश्ण का फार्मूला यह होगा आपको इसको पढ़ने की ज्यादा जरुत नहीं है क्योंकि इसमें जो दर्साया जाता उसी के बारें बताता है लेकिन अबस यहां आपको एक चीज पर फॉकस करना है कि इसका रुपया पैसा टन कितना दिया है क्योंकि यहां पर और तो नहीं कुछ वोल दिया इसमें तो एक जाटन में बोला है इसका मतलब है यह जो वैलूए टन के साब से डिवाइड ह होई है तो अब देख लिए जी इस ने काया कि बशाश निस तो पैच्छानवे सतानवे ड़ाइड निग्यान दो या तो यह जो जब रहे है यह सब क्या बर्सों की कंडिशन है और इसकदर से चल रहे है वह हो आपके टन है यह दस टन का मतलब दस अजार टन क्या बीस पहले का आप माली यह लगबग महयां सा गलत ना हो जाए इस से देखते हैं इसको आप माली जिए 28 माल लो थोड़े देर के लिए ठीक है माल लेते 28 है और यह कितना है 28,000 तन आप कुशन पर आते हैं यह बर्स है इसके दर से बर्स नीचे वाली कंडिशन ऊपर चलती है और बगल वाली कंडिशन ऐसे चलती है यह आपको धार रखना है ठीक है किस बर्स में पिछले बर्स की तुलना में उत्पादन में बड़ोत्तरी का प्रसत महत्तम था समझे रहे हो अब इस बात को पहले समझे लो बड़ोत्तरी किस बर्स में पिछले बर्स की तुलना में बड़ोत्तरी का प्रसत महत्तम था इसका मतलब है कि प्रजेंट म में हम 2023 में हैं और आगे आएगा 24 2024 तो 24 की according अगर देखा जाता है तो 23 मां पिछला वर्स है और 23 के according देखा जाता है तो 24 मां अगला वर्स है या पैचान लोगे तो उसने यही कहा है यह ज्याद कीजिए कि पिछले वर्स की तुल नाम है जो पूछा गया है उसी का भाग देणा इस वाद का भिड्या रग लिजह टुढ़त की तुल नामे तो पिछले काई हम भाग देंगे पिछले बर्स की तुल नाम है जैसे देखिएगा 2002 में पूछ रहा है 2002 कहां यह रहा 2002 से पहले कितना है प्रद्दी तो आप यह से डाय देख लिए से यहां से बढ़ रहा है बढ़ जाए तो पांच विए पांच बट्टे कितना फचेंटर इंटू 100 उप्तिस पांच से काटव पचीश से काटव पचीश ती पिचेतर फचीश हो के सो उपर कितना वाजाएगा ये पांचों के 20 बट्टे कितना तीन लगवग 6.6 के लगवग चलेगा यांसर ठीक है अब अगले वाली को चेक कर लेते हैं पचास पे गुडे सो पचास दूने सो पचीद पर्शंट यहां कितना लगवग 6.6 पर संटा यह पचास पर संट अब आते हैं इसमें 1997 इनका डिफरेंस देख लो यहां कितने का दिख रहा है 20 का कितने पर 40 पर इंटु कितना तो बीच दूनी चालीच दो से कहा बार पचास बार यह पर्षेंट तो यह पर्षेंट बराबर ही है यहां भी पचास पर्षेंट है ठीक है अब आते हैं चानुवे वाले पर चानुवे आप देख लीजिए यहां से कितना बढ़ रखाई आप इसको अनुमाने 25 कर लीजिए वैसा थोड़ी सॉधियर परिए अनुमान में 25 मान लेते हैं ठीक है तो इनका कितना हो जाएगा 25 की था इस पर पर्षेंट कि रहें तो सो 25 के सब्सेंट इसमाहा कितना बढ़ा हुआ है लाश्ट वाले में 10.ब नुढ़े हैं पचास पर्षेंट इसमें ग्तना फर्षेंट इसमें कितना ब परशन्ट बढ़ा आपको साफ साफ दिखरा पिछले बरस के ज्यादा बढ़ रहा है ना जिस बरस के कहा जाता उसी का भाग देंगे संक्या में परशन्ट में क्लियर हो जाएगा कुसंद आपको थोड़ा दिमाग चलाना है इस पर आगे देखिएगा बरस उननीस्सों चैनलय नीस्टो साथानवे का आउसत उतपादन बरसों की किस जोडिके विल्पुल समान है 1996 व 1097 उसत अतुपादर बरसों की किस जोड़ी के समान है इस पर्सों इसको चालिस है और है 50 है समझ रहे होंगे नहीं इसका 40 और इसका 60 sorry 100 कितना गया है 100 100 वट्टे कितना दो लोग हो गया 96 97 कितने लोग है जितने लोग होंगे वही संक्या खेलाती है उनका तोटल जोड़ दो जितने लोग हैं जितनी बरस हैं उनका भाग करते तो आपका औसत निकल के आता है आप देख लीजिए टोटल कितने हैं चाली सेरा साठेरा टोटल हो गया सो समझ गया प्रोटल हो गया सो कितने लोग ते दो दो का भाग करती आंसर कितना आ जाएगा पचास अब आप यह देख लो ऐसी कौन कौन सी इसमें सन हैं जिन दो को जोड़ करके सो आना चाहिए क्योंकि दो को जोड़ों कि दो का बाद चाहिए जोड़ने पर कितना बेट रहा है 125 यह तो सो से उपर निकले गया यह तो नहीं होगा दियुक्त आते हैं उनिस सो पिच्चानवी कितना हमारे पास 25 है और 2000 कितना है 75 तो देख लोग यह 25 और यह कितना पचात्तर नों को जोड़ने पर कितना हो रहा है सो ही तो हो रहा है 25 पिच्चानवी की तुल्ना में 2002 में लोहे के उत्पादन में बड़त्री हुई उनिस सो पिच्चानवी की तुल्ना में 2002 उनिस सो पिच्चानवी के रहा है यह रहा 25 है और 2002 का कितना है 80 है जब इसमें यह 25 है और इसका हो गया 80 कुसर नंबर तीसरे का यहांसा चल रहा है वह दो जार उनिस सो पिच्चानवी 25 है और 2002 में कितना है 80 है यहांसे कितना बढ़ गया वही इससे देख लोगी पांच यह बढ़ गया यहां रहे गया तुमारा साथ में दो गया तो पांच बच्चीस पर इंटू सो पर्षंट बनागे तभी किलिए रोगा 25 चोगे आधियू 25 की पांच चाहसल कितनी दो 25-25 दो 272 यहांगी 205 इसका क्या है लोगे क्यों पुर्षंट में बढ़ रूत्तरी हुई है कि पिछला बरस अगला बरस पिछला बरस जो बोलता है तो पिछले बरस क्यों कर रहा है अगले बरस की तुलना में जिसका नाम पहले लेगा वही भाग में जाएगा यह आप समझ लीजिए और एक चीज़ हम क्या समझे हैं कि ओसत जो होता है सब को बराबर बराबर बांटा जाता है आप समझ गए हैं अब आपको यह भी बताया गया कि दो व्यक्ति हैं यानि दो स लोगों है इसार सम्झाय यह कोई समान और इसमें काया है दो लोगों कग्ति हैं दो लोग हमने घथे सबस्क्राइब तो निकल के कितना अगर अगले दो बैक्ती ऐसे और लेने जिने का जोड कितना होना चाहिए साथ क्योंकि उनका जब भाग दिया जाएगा तो अभी एविरेज कितना ही आएगा तीस ही आएगा तो हमको क्या करना उनका यह होगी आप ले लिजिए वस्त निकलनी कोई जरुत नहीं है इतना तो आप समझ गया होंगे आपके अगले कुशन पाईए बार गिराफ एक निश्चित कंपनी के छह भिन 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 विवागों एवी सीडी एफ में कारेट करमचारियों की संख्या को दरसाता है यानि एक यह विवाग है पूरा समय रहे हो जिसमें विवाग कौन कौन से डिवाइड हुए हैं एग विवाग की संख्या यह जीरो फांच है यह 25 है का मतलब है कि में करमचारियों की संख्या 25 है विवाग 20 करमचारियों की संख्या 10 है विभाग D में करमचारी उसंक्या 5 है, विभाग E में करमचारी उसंक्या 15 है, विभाग F में करमचारी उसंक्या 3 है, अब इस पर कुसन देगा वो, इतना तो आपको मैंने समझाए दिया, इसे ज़्यादा पढ़ने की जरुतने, आप डाट कुसन पर जाईए, इधर नीचे पड़े लीजी और साफ ड़े思ाए वाला पड़ेज़े आप को सन जैसा जैसा कहें वैसाब करते चलिए, जैसे देखिये दोस्तों किसि वभग में दूसरा सबसे अधिक करमचारी fuckin सबसे बड़े से एक स्छोटा होगा वो तीसरे कर करें अदिक, उससे पहलएगा उससे चो आप समझ गया होंगे ना इसलिए तो कहते हैं कि लहराओं से डर करना का पार नहीं होती और कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती हार नहीं होती जैसे देखिए दोस्तों कि आप इसे डाटी समझ लीजिए कि इसमें पच्चीस है या छहां दसे पंद्रहां तो दूसरे इस तरह का तुपर यहीं हो गया ना कौन है इसका अंसर है ठीक है ना तो दूसरे इस तरहीं सबसे बड़ा है अब कहरा है यह तक पांच करमचारियों को विभाग एसे संख्या किन दो विभागों की संख्या के बराबर होगी अब यह बताइए मुझे में कितने कंडिडेट है पच्चीस है पांच इस से चलेगा तो यहां कितने होगी आठ होगी करमचारियों की संख्या होगी आठ अब यह कहना चाहरा है ऐसे दो विभागों के ज्याद कीजिए जिन में करमचारियों की बीच की जो अंतर निकले कंए आएगा वह सबसे पहले और अंतर का मतलब है कि एक से ज्यादा होना चाहिए और दूसरे से कम होना चाहिए बीच में तभी आप आएगा जब एक से कम होगा दूसरे वाले से ज्यादा होगा सब्सक्राइब और यहां कितना रहा है और यहां कर पाया नहीं कर पाया यह कहना चाहिए तभी हम पता कर पाएंगे कर देखेंगे वीच में कि इतना आप समझ आँगे दोस्तों समझदार है आगे देखिये अब मैं इस बीच में कैसा आ रहा है समान को ने वी और थी और सी उसने साफ-साप का है यहां ते पांच करम चाहिए को बिभागए इस एप में भीज़े जाए तो तो विभाग A में आपके पास 25 करमचारी हैं 25 में से 5 चले गए एक के पास तो 20 रह गए न पहले से कितने करमचारी थैं । तरफ से वो भीच में आना चाहिए यानि समान होना चाहिए आप समझ गहूंगे कुछ बहुत ही बहुत ही बहुत निस तरीके समझ में आ यह दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो के एक बार लाइक जरूर किज़ेगा आगे देखें दोस्तों कि यह दो लन्हांग एफ और डी को एक नया गवाग एं बनाने में बनाने के लिए भीले किया जाता है तो सबसे कम करमचारी किस वीडिये तो बदाहिए कि सबसे कम कि रहे जाएंगे एफ और दी कहां है एफ के रहे तीन डी के और पांच पांच और तीन को अब भठा दीजिए कितना हो जाएगा यह आठ और इसको एम कह दिया अब बतायी कि सबसे चोटा करमचारी कौन सा रहे गया है यह आठ है यह दोनों तो अठी गए ना सबसे कितना एच्छ है सबसे कितना दस इककशी सिब्सक्राइब और आठ है तो सबसे कम तो भी रहे गया उप्सन कोण सा उरज्ए कि सब्सक्राइब करमचारी का आउसत बेतन आठ जार रुपए कहने का मतलब यह है कि आठ जार रुपए एक करमचारी का है सबसे मैंने पहले मैंने आपको बताया था कि एक कुस्षन दो तरीके से चलता है एक तो आपका 100% से उठेगा और एक आपका जोटी चोटी परसेंटों से उठेगा तो एक करमचारी का आउसत वेतन आउसत की बात हमने यह बताया थी कि अगर एक व्यक्ति को वह रासी मिलेग अलग अलग चाहे है तो आप उसको बारी बारी से जोड़ लीजिए या फिर आपको इसको खटा करके बुणा कर दीजिए तो आपका दो तरीके सांसर आजाए तो आपका सीधा प्रस्षी देखी है जैसे देखिए करमचारी का औसत बेतन आट जार रुपन है तो बेतन के यह को समझे लोग 002280,000 पूरी कंपनी की लोग 3 0000 602 tuhr farmer गतनी प्रदी कंपनी देख नहीं कि प्रति कंपनी का अभिया यानि पूरी कंपनी की बात होने लगी एक कंपनी कूरी की कंपनी में विभाग है पूरी कंपनी है यह इसके विभाग है सब को जोड़ना पड़ेगा देखने हो जाएंगा विए पांच इसको देखो आइसको देख लो पचीज दस कितना हो थेकतीस एकतीस तरह सिकतालीस पांच कितना चैनी स्टरी सब्सक्राइब कितना है आट हजार है तो 64 का वेलू कितना वजा लवाई देख लो इससे बढ़ा कर दीजिए आट हजार कर तो टोटल वेलू निकल के आ जाएगा आपका आठ चौक बत्तीस की दो ट्रपल जीरो तो ही है आठ चौक तीस की दो हासिल कितनी तीन और तालीस और तीन एक क्या व के लिए पनाने के लिवे थे क्या करना प्रत स्वङ्चक को भाब लिए यह तो ऑघं़ भाके देना पडरी 얼마나 थे शिते हैं एक । पांच पॉइंट एक दो लाख है कि वाली बात आपको समझ भारी होगी दोस्तों यह आपको महारा यह कुशन बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और वीडियो आपको महारा यह पसंद आ रहा है तो वीडियो को दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलेगा आखरी पर जैहिंद जै भारत